आज हम देखने वाले हैं एक ऐसी एक्शन ड्रामा फिल्म जो हर एक मोमेंट पर आपको गूस बंस देगी और एक ऐसी कहानी जिसको लिखा और डारेक्ट किया है पार्क जंग वू ने जिसने सिर्फ 0.47 मिलियन डॉलर के बजट पर 32 मिलियन डॉलर की कमाई की है वेल इसने IMDb पर भी शानदार 6.7 की रेटिंग हासिल की है अब इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी शानदार फिल्म होने वाली है इसलिए समय को ना गवाते हुए चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज के इस कहानी को कहानी के शुरुवात साउथ कोरिया के यानबल नाम के एक छोटे से शहर से होती है जहां जे अपनी छोटी से फैमिली के साथ रहा करता है जे की फैमिली में उसकी मा, सिस्टर इंलाउ और उसके दो बच्चे हैं जो भी काफी आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे क्योंकि उनकी फैमिली के दो बड़े लोग यानि की जे के फादर और उसके बड़े भहिया पावर प्लांट में काम करते में मारे गए थे और अब घर चलाने के लिए जे की शहर में कोई बड़ी जॉब ना होने के कारण उसको भी पावर प्लांट में ही काम करना पड़ता है थोड़े समय बाद जे और उसके कुछ दोस्तों को हम यानबुल पावर प्लांट में देखते हैं जहां एक लेड़ी पूरे प्लांट में नज़ा रखे हुई थी और साथी नोटिस कर रही होती है कि कौन कैसा काम कर रहा है इसके अलावा कौन सेफटी मेजर्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं शिफ्ट के बाद जे शाम को अपनी गर्फरेंट के घर आता है और उसको बताता है कि उसका पावर प्लांट के काम में मन नहीं लगता इसलिए वो आने वाले दो सालों के लिए समुद्र के बीच में फिशिंग करने जाएगा मगर एउन उसको डाटते में बोलती है कि अगर वो ऐसा करता है तो उसको हमेशा के लिए छोड़ देगी क्योंकि वो जे से अलग नहीं होना चाहती इसलिए एउन ऐसा करने से इंकार कर देती है मगर जे उसे मनाने लगता है और थोड़ी देर बाद वहां से चला जाता है वो जाकर यही सेम बात अपनी मा को भी बोलता है लेकिन उसकी मा भी उसको जाने से मना कर देती है दरसल शुरू से ही जे का सपना है एक मच्छवारा बनने का लेकिन पावर प्लांट में वो बस मजबूरी में काम करता है दूसरी योर साउथ कोरिया के प्रेजिडेंट की वाइफ उन्हें पावर प्लांट के यूनिट वन की रिपोर्ट देती है और उसमें हो रही गड़बडी यानि की यहां सेफटी मेजरमेंट को प्रॉपरली फॉलो नहीं किया जा रहा था इसके बारे में प्रेजिडेंट को बताती है इसी दौरान हम प्लांट में काम करने वाले दो लोगों को देखते हैं यो आपस में प्लांट के सेफटी स्टांडर्स और उसमें होने वाली प्रॉब्लम्स की बात कर रहे होते हैं अगले दिन प्रेजिडेंट अपने सारे मिनिस्टर्स को बलाते हैं और सभी से प्लांट में पैदा हो रहा है खत्रे को लेकर बात करते हैं और साथ ही में बताते हैं कि कैसे power plant की unit 1 में safety measures की धज्या उड़ रही हैं। थोड़ी दिर में सारे ministers की meeting होती हैं जिसमें पता चलता है कि ये power plant देश की economy के लिए बहुत important है और पूरे देश की economy इसी पर टिकी हुई है। इसलिए president को आखिर में power plant को चालू रखने का फैसला देना पड़ता है। उसी दिन जब G और उसके दोस्त प्लांट में काम कर रहे होते हैं तबी अचानक से 6.1 magnitude का भूकम पा जाता है और 6.1 यानि काफी खतरनाक भूकम होता है। जिससे unit 1 जहां safety measures को अच्छे से follow नहीं किया जा रहा था उसके reactor की coolant वाली एक pipeline में crack आ जाता है। जिसके कारण reactor में रखा coolant water बाहर बहने लगता है और अब इस कारण से reactor का तापमान धीरे धीरे बढ़ने लगा है। अब अगर ये reactor फट जाता है तो यानबुल में काफी दूर तक strong radiation leak हो सकती हैं और आसपास का पूरा area खतम हो जाएगा। ये सब जानकर कुछ लोग unit 1 के pipe को ठीक करने चले जाते हैं। अगर ठीक करते समय वेल्डिंग की वजह से pipe के अंदर का pressure और जादा भढ़ जाता है। जिस वजह से आसपास के और भी pipe फट जाते हैं। और अब pipe के अंदर का पूरा coolant water भार भहने लगता है। जिस वजह से reactor का तापमान लगातार बढ़ना चालू हो गया है। जिसको अगर अभी नहीं रोका गया तो ये पूरी unit को blast कर देगा। प्रेसिडेंट को इसके बारे में बताया जाता है और प्रेसिडेंट शहर में रहने वाले सभी लोगों को एक सुरक्षित स्थान पर ले जाने का order देते हैं। शहर के सभी लोगों को बस की साहता से पासी के एक स्टेडियम में लाया जाता है जहां जे की फैमिली के साथ यौन भी होती है। इधर पावर प्लांट में कुछ लोग फिर से रियक्टर में हुए क्रैक्स को ठीक करने जाते हैं। मगर रियक्टर के बढ़ते टेंपरिचर के कारण वो लोग अपना काम बीच में छोड़ कर भागाते हैं। और देखते ही देखते रियक्टर के युनिट वन में एक बहुत बड़ा धमाका हो जाता है। धमाके से पूरी युनिट वन तबाह हो जाती है। मलबा और रेडियेशन अब पूरे शहर में फैल चुकी हैं। धमाके की वज़ा से पावर प्लांट के अंदर जे के कई सारे दोस्त मारे जाते हैं। मगर जैसे तैसे जे खुद को बचा लिता है। लेकिन जब ये बात प्रेजिडेंट को पता चलती है तो वो इस खबर को मीडिया से छुपाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि अगर ये बात मीडिया तक पहुँच गई तो उनके देश के सारे पावर प्लांट बंद कर दी जाएंगे। और ये पावर प्लांट उनकी देश के एकॉनमी के लिए बहुत जादा जरूरी है। इसी कारण से प्रेजिडेंट इस जानकारी को बाहर के देशों में ना बताने का फैसला करते हैं। यह हम एउन को देखते हैं जो भागी भागी सीधे पावर प्लांट के पास पहुँचती है। प्लांट में होए हाथसे और रेडियेशन के बारे में सब को बताती है। जिस कारण लोगों में हड़कम मच जाता है और सभी लोग गेट की तरफ भागना चालू कर देते हैं। लेकिन अगर ये लोग बाहर गए तो हाथसे की बात बाहर की दुनिया को पता चल जाएगी। इसलिए पुलिस स्टेडियम के सबी गेट्स को बंद कर दीती है। अब सब लोग अपने अपने फोन से कॉल लगाने की कोशिश करते हैं। मगर हम देखते हैं कि पुलिस ने सिग्नल जैमर्स लगा रखे हैं। जिस वजह से कोई भी कॉल नहीं कर पाता। दूसरी और हम जै को देखते हैं जो प्लांट में खुसकर अपने दोस्त को बचा रहा होता है। लेकिन तब ही एक पाई फटता है और उसके अंदर का कॉलेट सीधा जै के शरीर पर आकर गिरता है। जिससे उसको एक अजीब सा शौक लगता है। मगर वो इन सब बातों पर ध्यान ना देते हुए अपने दोस्त को प्लांट से बाहर ले आता है। पर रेडियेशन के कारण अब उसकी हालत भी बिगढ़ने लगती है। इसलिए जै को अब अस्पताल में भरती किया जाता है। इधर पावर प्लांट में कई सारे फायर फाइटर यूनिट वन के लगातार बढ़ रहे तापमान को कम करने की कोशिश करने होते हैं। और हम देखते हैं कि रियक्टर से निकलने वाली रेडियेशन हवा की मदद से देश के दूसरे इलाकों में फैले लगी है। बढ़ते हुए रेडियेशन के कारण दूसरे देश जैसे चाइना, जापान और अमेरिका अपने लोगों को वापस बुलाने लगते हैं। बढ़ती रेडियेशन की खबर पुलिस को भी दी जाती है। इसलिए इउन पुलिस को जगा खाली करते हैं देख लेती हैं और जल्दी से वापस आकर बाकी लोगों को सारी बात बताती हैं। साथी में कहती है कि अब हमको किसी भी हालत में यहां से निकलना होगा। सभी लोग एक साथ मिलकर दर्वाजे को तोड़कर बाहर निकलना चालू कर देते हैं। तभी इउन को सामने एक बस दिखाई देती है। सभी लोगों को उसमें बैठा कर ड्राइविंग करते हुए इउन सब को शेहर से बाहर एक सुरक्षे जगा पर ले आती है। लेकिन अब हाथसे की खबर मीडिया तक भी पहुँच चुकी है जिसके कारण 30 किलोमेटर्स के रेंज में रहने वाले सभी लोग अपने अपने घरों को खाली करना चालू कर देते हैं। और इधर जैसे ही जे को होश आता है वो अपने यूनिफॉर्म से फोन निकाल कर ए उन को कॉल करके अपने हालचाल के बारे में बताता है। साथी कॉल कट करने से पहले अपनी फैमिली को कहीं दूर ले जाने को कहता है। लगातार बिगढ रहे हालात को देखकर प्रेसिडेंट अब फाइनली यूनिट वन को डी कमिशन करने का ओर्डर देते हैं जिससे बढ़ती रेडियेशन को कंट्रोल में लाया जा सके इसलिए प्रेसिडेंट चीफ पार्क नाम के एक आदमी जो की पाउर प्लांट का हैड है उसको कॉल करके ओपन सी वाटर डालने को कहते हैं जिससे रेएक्टर में निकल रही रेडियेशन को कंट्रोल में लाया जा सके चीफ पार्क ऐसा ही करता है लेकिन अभी भी रेएक्टर पूरी थरा से ठंडा नहीं हुआ था रेएक्टर को ठंडा करने के लिए उन्हें इस सबी लोगों को आगे की यातरा पैदली करनी पड़ेगी जिसको देखकर प्रेसिडेंट पहली बार जंता से मदद मांगते हुए लोगों को आगे आकर कंदे से कंदा मिलाकर इस लीकेज को ठीक करने के गोहार लगाते हैं इधर अस्पिताल में सबी लोग प्रेसिडेंट क के अंदर हो रही लीकेज को ठीक करने के लिए मान जाते हैं. जे कॉल करके सारी बात प्यवर्ण को बताता है जिस पर प्रेसिडन्ट और बाकि सभी लोग देख रहे होते हैं. अंदर गये सभी लोग टीम्स में बठकर काम करना चालू कर देते हैं मगर दुर्भाग गिवश लीकेज और बढ़ जाता है और अब उसको ठीक कर पाना लगबग ना मुम्किन है मगर जे सब को आइडिया देता है कि अगर हम फ्यूल टैंक के नीचे के हिस्से को बॉम से उड़ा दें तो टैंक में रखके फ्यूल रॉट्स और कूलेंट नीचे चैंबर में आ जाएंगे जिससे चैंबर एक नए रियक्टर की तरह काम करेगा और तापमान में कंट्रोल में आ जाएगा लेकिन जो भी ये काम करेगा वो भी उसी के साथ मारा जाएगा कोई भी ये काम करने को राजी नहीं होता मगर अपनी फैमिली को बचाने के लिए जे रिडी हो जाता है पर इस काम को करने से पहले अपनी आखरी इच्छा के रूप में जे अपने घरवालों से बात करना चाता था प्रेसिडेंट जे की इच्छा पूरी करने के लिए उसके हेलमेट में लगे कैमरे की मदद से उसे पूरे देश में लाइव दिखाते हैं जहां एउन को कॉल पर जे के लाइव आने के जानकारे दी दी जाती है इसलिए एउन जल्दी से सब को बसके अंदर बुला लेती है अंदर लगे टीवी की मदद से सबी लोग जे को आकरी बार देखते हैं जे उनको अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए बोलता है साथी एक emotional message सब के लिए छोड़ कर जाता है जे के सारी बाते सुनकर सबी देशवासी काफी दुखी हो जाते हैं और सबकी आँखों से आसो निकल आते हैं आखिर में जे सबी देशवासी को कहता है कि उसके बलिदान को ना भूले और बॉम को लेकर अंदर चला जाता है अंदर जाने के बाद गेट को सील करते जाता है ताकि ब्लास्ट बाहर ना पहुंचे बॉम ब्लास्ट होता है और फ्यूल टैंक में रखा कूलेंट और फ्यूल रॉट्स दोनों चेम्बर में आ जाते हैं जिसके कारण उपर रखे रेक्टर का टैंपरेचर भी नीचे आने लगता है और फाइनली सब लोग बच जाते हैं कुछ दिन गुजर जाने के बाद जो लोग भी उस रेक्टर के पास थे वो सब रेडियेशन के कारण मारे जाते हैं मुवी के आखिर में यौन अपने टाउन वापस आती है जो देखती है कि पूरे शहर को सील कर दिया गया है इसलिए वो अपनी और जे के बचपन की फोटोस को गेट पर लटका कर चली जाती है जिसके साथ ये इमोशनल कहानी यही पर खत्म होचाती है क्या इस कहानी को सुनकर आपको एक और रियल लाइफ इंसिडेंट से इंस्पाइड मीनी सीरीज याद आ रही है जिसको आइम डीबी पर 9.5 की रेटिंग मिली है अगर हां तो अपना जवाब हमें कमेंट्स में जरूर शेयर करें बाकि मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में वो भी एक और मज़ेदार कहानी के साथ लेकिन हमेशा की तरह तब तक के लिए धन्यवाद